नमस्कार, HP Examnotes में आपका स्वागत है। ये कोर्स का ट्वेंटी थर्ड वीडियो लेक्चर है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं COMPUTER से रिलेटेड तीस एमसीक्यूज़ के क्वेश्चंस को। ये हमारा जो है एमसीक्यूज़ का एट्थ सेट रहने वाला है। इससे पहले हमने जो है सेवन सेट कर लिया है एमसीक्यूज़ के। अगर आप में से किसी स्टूडेंट ने वो वीडियो लेक्चर्स को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उनको भी देख लें, क्योंकि वहाँ पे जो हमने क्वेश्चंस किए हैं वो इस एग्ज़ाम प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंस रखते हैं। अब इस एग्ज़ाम को जो है कंडक्ट होने के लिए लगभग जो है एक महीना रह गया है। कल हमने एक वीडियो को चैनल पे अपलोड किया था जिसमें हमने जो है प्रिपरेशंस को लेके, स्ट्रेटेजी को लेके जो है डिस्कस किया हुआ हुआ है कि अब हमारी क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए इन अट्ठाईस से तीस दिनों में इस एग्ज़ाम के लिए। तो अगर आप लोगों को भी प्लान बनाना चाहते हैं, इस एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं इस एक महीने में, तो आप उस वीडियो लेक्चर्स को भी देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक और प्रॉमिस किया था आप लोगों को कि मैं आप लोगों को जो है फ्री में मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवाऊंगा, जो बेस्ट क्वालिटी का मॉक टेस्ट रहने वाला है। आप लोगों ने करना क्या है कि इस तरह का एक मुझे स्क्रीनशॉट सेंड करना है अपने यूट्यूब प्रोफाइल से, जहां पर आपने HP Exam Notes को जो है सब्सक्राइब किया हुआ होगा, वो वाला स्क्रीनशॉट मुझे सेंड करना है। बट कुछ स्टूडेंट्स ने जो है मुझे इसी वाली स्क्रीन का जो है स्क्रीनशॉट मेल कर दिया है। शायद मेरे बताने में कोई कमी रह गई होगी। आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। आप लोगों ने जो है अपने वाली प्रोफाइल से जहां पर आपने HP Exam Notes को सब्सक्राइब किया हुआ है वो वाला स्क्रीनशॉट मुझे सेंड करना है। अभी मैं आप सभी लोगों को जो है मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवा दूंगा, क्योंकि कुछ ज़्यादा डिमांडें यहाँ पर नहीं आई है। मैं कल आप लोगों को मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि आप लोगों को समझना होगा ना कि मॉक टेस्ट बनाने में जो है बहुत टाइम लग जाता है एक अच्छा मॉक टेस्ट बनाने में। आज के इस वीडियो लेक्चर को शुरू करते हैं, पूरा ज़रूर देखें, बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग रहने वाला है ये वीडियो लेक्चर। यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है, in the language of the computer profession, computer profession की लैंग्वेज में one thousand position of the main storage is represented with the letter. ठीक है, तो वन थाउजेंड पोजीशन मतलब एक हज़ार पोजीशन जो रहती है मेन स्टोरेज में, उसे हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं या किस लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं इनमें से, तो उसे हम रिप्रेजेंट करते हैं के से। इसका सही ऑप्शन ए है। और कई बार हम पूछते भी तो है किसी अपने कलीग से या किसी अपने दोस्त से कि भाई आपकी पे क्या है, तो वो बोलता है कि भाई मेरी पे जो है ट्वेंटी के में है, थर्टी के में है। That means कि वो थाउजेंड को बोल रहा है। ट्वेंटी के मतलब ट्वेंटी थाउजेंड, थर्टी के मतलब थर्टी थाउजेंड, वन के मतलब एक हज़ार, टू के मतलब दो हज़ार। तो ये इसका जो है ए इसका सही आंसर है। आप लोगों को समझ आ गया होगा। R S A is, R S A क्या है ये हम लोगों को बताना है इनमें से। आर एस ए जो है एक डिजिटल सिग्नेचर है, और डिजिटल सिग्नेचर क्या रहता है, पब्लिक की इंक्रिप्शन टेक्नोलॉजी रहती है डिजिटल सिग्नेचर में। जब आप लोग जो है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट बन जाएंगे और आप लोग अगर पी डब्ल्यू डी जो है सेलेक्ट करेंगे या फिर जल शक्ति विभाग को सिलेक्ट करेंगे, तब आप लोगों को जो है एक डिजिटल सिग्नेचर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा डिपार्टमेंट की ओर से। जो भी आप ऑफिशियल डेटा डिपार्टमेंट का जो है एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में या फिर पीडब्ल्यूडी के उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जो भी डेटा को आप ट्रांसमिट करेंगे तो इस डिजिटल सिग्नेचर के हेल्प से डेटा को ट्रांसमिट करेंगे, क्योंकि ये हमारा डेटा को जो है इनक्रिप्ट कर देता है, किसी मतलब सिक्योर कर देता है डेटा को ट्रांसमिट के फॉर्म में। और हम जब जीएसटी के बिल वगैरह वगैरह फिल करते हैं ऑनलाइन पोर्टल में या फिर लार्ज ट्रांजेक्शन्स को जो है हम करते हैं मंथ में बैंक से ट्रांजेक्शन्स को करते हैं, तब भी हम इस डिजिटल सिग्नेचर का प्रयोग करते हैं ताकि हमारा डेटा जो है सिक्योर तौर पे जो है ट्रांसमिट हो जाए। ये जो डिजिटल सिग्नेचर है डोंगल की तरह रहती है, यूएसबी की तरह रहती है, जैसा कि आप यहाँ पे फिगर में देख पा रहे होंगे। तो ऐसी रहती है डिजिटल सिग्नेचर। और किसके लिए यूज़ करते हैं हम इसे? सेफ डेटा ट्रांसमिशन को यूज़ करने के लिए हम इसे यूज़ करते हैं। आगे देखते हैं, Communication using a modulated carrier to apply a data signal to a transmission medium in analog form is। हम लोग यहाँ पे कम्युनिकेशन कर रहे हैं यूजिंग मॉड्यूलेटेड कैरियर वेव का, डेटा को ट्रांसमिट कर रहे हैं और यहाँ पे जो डेटा को ट्रांसमिट करने का मीडियम है वो एनालॉग फॉर्म रहने वाला है। तो इनमें से किस टेक्नोलॉजी का हम यूज़ करेंगे ये हम लोगों को बता रहा है। और इसका सही आंसर क्या है? डी है, ब्रॉडबैंड नेटवर्किंग टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं कि कम्युनिकेशन करते हैं जो कि एनालॉग फॉर्म में रहती है। और यहाँ पे हम किस वेव का यूज़ करते हैं? मॉड्यूलेटेड कैरियर वेव का यूज़ करते हैं। हमें लोगों को पता है कि अगर हमें हाई हाई रेट में डेटा को ट्रांसमिट करना है तो हम ब्रॉडबैंड का यूज़ करेंगे और मॉड्यूलेटेड कैरियर वेव जो है pure form of constant frequencies wave रहने वाली है। यहाँ पे जो हम डेटा को ट्रांसमिट करते हैं वो साइन वेव्स में डेटा को ट्रांसमिट करते हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे फिगर में देख पा रहे हैं। इस शेप में हम यहाँ पे जो है डेटा को ट्रांसमिट करते हैं, मतलब इस वेव फॉर्म में हम यहाँ पे डेटा को ट्रांसमिट करते हैं। हम लोगों से यहाँ पे ये भी पूछा जा सकता है कि ब्रॉडबैंड नेटवर्किंग टेक्नोलॉजी में हम जो डेटा को ट्रांसमिट करते हैं वो किस वेव में ट्रांसमिट करते हैं? हम जो है साइन वेव में डेटा को ट्रांसमिट करते हैं। ये हम लोगों को याद रखना है। डी इसका सही आंसर है। I T S stand for, I T S क्या स्टैंड रखता है इनमें से ये हम लोगों को बताना है। इंटेलिजेंट ट्यूटोरियल सिस्टम जो है I T S stand रखता है, सी इसका सही आंसर है। और इंटेलिजेंट ट्यूटोरियल सिस्टम क्या रहता है कि जैसे अभी कोरोना वायरस पीछे जो है काफ़ी फैला हुआ था पूरे दुनिया में, तो हमारा जो एजुकेशन सेक्टर है या फिर दूसरे पब्लिक सेक्टर है जहाँ पे हम ट्यूटोरियल्स के जरिए जो है चीज़ों को अच्छे से एक्सप्रेस कर सकते थे, तो वो सेक्टर जो है हमारे बिल्कुल फेल हो गए। तो हम लोग जो है दुनिया जो है अब इस सेक्टर पे काम कर रही है इंटेलिजेंट ट्यूटोरियल सिस्टम में। इसमें क्या रहेगा कि मान लो बात की टेंथ का कोई स्टूडेंट है जो घर में पढ़ाई करना चाहता है, तो उस इस सिस्टम में क्या रहेगा कि टेंथ का जितना भी सिलेबस है पूरा, जितना भी वहाँ पे लेसन रहेंगे, जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे, उसको पहले ही इस सिस्टम में जो है सेव करके रख दिया जाता है, रख दिया जाएगा, ताकि अगर इन फ्यूचर स्टूडेंट्स बिना टीचर के पढ़ना चाहता है या फिर कोई ऐसी सिचुएशंस आती है जहाँ पे वो स्कूल वगैरह वगैरह नहीं जा पाएगा, तो इंटेलिजेंट ट्यूटोरिंग सिस्टम का यूज करके जो है हम उन जो है उन स्टूडेंट्स को या फिर उन पब्लिक सेक्टर्स को जहाँ पे ट्यूटोरिंग की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है हेल्प कर सकें। तो आईटीएस इसीलिए इससे स्टैंड करता है और सी इसका सही आंसर है। आगे देखते हैं। What is the primary difference between virus and worm. हम लोगों ने यहाँ पर वायरस और वॉर्म के बीच में जो है प्राइमरी डिफरेंस को बताना है। तो इसका सही आंसर क्या है? सी इसका सही आंसर है। A virus is very harmful to the computer, it infects. ठीक है, तो जो computer वायरस से इन्फेक्टेड रहते हैं वो जो है वायरस उस computer के लिए काफ़ी हार्मफुल रहते हैं। अगर आपके computer में एक बार वायरस घुस गया तो वो आपके computer में इतना लोड क्रिएट कर देगा कि computer खुद से ही ऑन ऑफ जो है कई बार ऑन ऑफ हो, हो, होता जाता है। अगर ये ज़्यादा देर तक आपके computer में रहेगा तो आपके computer को जो है ये बुरी तरह से डैमेज भी कर सकता है। वायरस से जो है हैकर हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को भी चोरी कर सकते हैं, जबकि वॉर्म जो है वॉर्म्स में जो है इतनी कोई सीरियस प्रॉब्लम्स नहीं रहती। तो ये जो है एक प्राइमरी डिफरेंस है वायरस और वॉर्म के बीच। आगे देखते हैं। Dash describe what is database field. ठीक है, इनमें से कौन डिस्क्राइब करता है कि डेटाबेस फील्ड जो है क्या रहने वाली है हमारे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में। तो इसका सही आंसर है फील्ड नेम। हमें पता है कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में जो है अधिकतर हम डेटा को जो है टेबल्स में मैनेज करके रखते हैं, और जब हम टेबल्स में डेटा को मैनेज करके रखते हैं तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर कॉलम्स रहते ही रहते हैं। फील्ड नेम में हम क्या करेंगे कि जब हम वहाँ पर जब डेटाबेस मैनेजमेंट में हम डेटा को मैनेजमेंट करेंगे तो वहाँ पे हमें फील्ड नेम में दिखा लिखना होगा ना कि किस टाइप का डेटा है, किस टाइप की इंफॉर्मेशन रखता है डेटा, और यहाँ पे मोड ऑफ डेटा क्या है वगैरह वगैरह। जब हम फील्ड नेम में वो सब इंफॉर्मेशन डालेंगे तो वो डिस्क्राइब करेगा डेटाबेस फील्ड्स को। तो डी इसका सही आंसर है, ये हमने याद रखना है। A goal of normalization is to, normalization का हमारा गोल क्या रहता है डीबीएमएस में, तो हम लोगों ने ये बताना है। तो इसका सही आंसर है D, minimise the number of redundancy. Redundancy को मिनिमाइज करने के लिए हम जो है नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस का यूज़ करते हैं। और रिडंडेंसी का मीनिंग क्या, मीनिंग क्या है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में जब हम डेटा को मैनेजमेंट कर रहे होंगे, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर रहे होंगे, तो वहाँ पे ऐसा हो जाता है कि बाय एक्सीडेंटली हमसे जो है डेटा दो दो बार अगर एंटर्ड हो गया होगा, तो जब हम डेटा को कॉल करेंगे तो डबल डेटा जब हमारे सामने आएगा तो वहाँ पे प्रॉब्लम्स आएगी ना डेटा को शो करने में कंप्यूटर्स को, क्योंकि एक ही डेटा जो है दो दो तीन तीन बार वहाँ पे सेव किया हुआ होगा। तो रिडंडेंसी में क्या रहेगा कि जो हमारा डेटा जो है डबल बार या ट्रिपल बार वहाँ पे सेव हो रखा है, एंटर हो रखा है, तो वो उसे जो है मिनिमाइज़ कर देगा, वहाँ पे एक्स्ट्रा डेटा को रिमूव कर देगा और वहाँ पे जो है एफिशिएंट तरीके से डेटा को सेव करके रखेगा। जब हम उस डेटा को कॉल करेंगे तो वो जो है सही फॉर्म में जल्दी से हमें जो है ऑक्वायर हो जाएगी हमारे सिस्टम में। तो ये पर्पज़ है रिडंडेंसी का, शायद आप लोगों को अब समझ आ गया होगा। आगे देखते हैं।
Basic is dash language. Basic यहाँ पे कौन सी लैंग्वेज है ये हम लोगों को बताना है और इसका सही आंसर क्या है? ए इसका सही आंसर है। बेसिक इज प्रोसीजरल लैंग्वेज है बेसिक। और प्रोसीजरल लैंग्वेज में क्या रहता है कि प्रोग्राम को जो है स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है जिसे फंक्शंस बोलते हैं। और इस अप्रोच को जो हम यहाँ पे फॉलो करते हैं इसके लिए, उसके लिए हम जो है टॉप डाउन अप्रोच को फॉलो करते हैं। तो ये चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है प्रोसीजरल लैंग्वेज में। सी भी प्रोसीजरल लैंग्वेज है, जावा भी प्रोसीजरल लैंग्वेज है, फोर्ट्रान भी प्रोसीजरल लैंग्वेज है और कोबल भी प्रोसीजरल लैंग्वेज है। ये भी आप लोगों को याद रखना है। आगे देखते हैं, Which output device is used for translating information from a computer into pictorial form of paper, pictorial form on paper. इनमें से वो कौन सा आउटपुट डिवाइसेस है जो COMPUTER से इंफॉर्मेशन ट्रांसलेट करता है किसमें? Pictorial form on paper. Paper में जो है पिक्चर की फॉर्म में जो है इंफॉर्मेशन को ट्रांसलेट करता है। तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, पहले भी हम लोगों ने किया हुआ है, बस एग्जामिनर ने इसको थोड़ा सा घुमा दिया है। प्लॉटर इसका सही आंसर है, बी इसका सही आंसर है। Which type of processing that produce output result immediately after input data are entered in a computer system. ठीक है, तो इनमें से वो कौन सी प्रोसेसिंग रहने वाली है जिसमें हम अगर इनपुट डेटा एंटर करते हैं COMPUTER सिस्टम में तो वो इमीडिएटली ही हमें आउटपुट रिजल्ट जो है दे देता है। तो इसका हमने जो है आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर है इंटरैक्टिव, इसका सही आंसर है। और यहाँ पे क्या रहता है कि जब हम एम एस वर्ड में काम कर रहे होते हैं तो उसमें क्या रहता है कि हम एक जो है की कीवर्ड से जो है वहाँ पे टाइप कर रहे होते हैं, जो भी हमने टाइप करना है वहाँ पे, तो साथ साथ हमें आउटपुट जो है स्क्रीन पे देता रहता है। तो वो जो है इंटरेक्टिव प्रोसेसिंग का जो है टाइप है। तो बी इसका सही आंसर है। समझ आ गया होगा आप लोगों को। आगे देखते हैं, The dash provide a path between the CPU and peripheral devices. इनमें से वो कौन सा है जो CPU और पेरिफेरल डिवाइसेस के बीच जो है पाथ प्रोवाइड करवाता है, which are connected by interface card, और वो इंटरफेस कार्ड से जो है कनेक्टेड रहता है। तो इसका सही आंसर है एक्सपेंशन बस, इसका सही आंसर है। तो बी इसका सही आंसर है। आगे देखते हैं, A program prepared by an outside supplier and provide to a user in a machine readable form is known as। ठीक है, तो कोई प्रोग्राम है जो आउटसाइडर सप्लायर द्वारा प्रिपेयर किया गया है और वो जो है यूज़र के लिए जो है मशीन रीडेबल फॉर्म में भी रहता है, तो उस प्रोग्राम को हम क्या बोलते हैं या फिर किस नाम से जानते हैं हम उस प्रोग्राम को, तो उसे हम बोलते हैं कैनन्ड प्रोग्राम, हम उस उसे बोलते हैं। अब मान लो बात की मैं अब आप लोगों को बोलता हूँ कि आप मेरे लिए एक ऐसा प्रोग्राम बनाओ जो मुझे जो है हिमाचली लैंग्वेज को सिखाए या फिर हिमाचली लैंग्वेज में जो है मेरे साथ बात कर रहे हैं, तो आप लोग मुझे वो प्रोग्राम बना के दे देंगे। ठीक है, दे देंगे तो उसमें मैं जो है छोटी मोटी चेंजेस भी कर पाऊँ उस प्रोग्राम्स में, मतलब छोटे मोटे चेंजेस भी खुद से कर पाऊँ उस प्रोग्राम में, तो वो क्या रहते हैं कैनन्ड प्रोग्राम हम उसे बोलते हैं। तो बी इसका सही आंसर है।
Picture और drawings typically display on video display unit to allow user to select program option is called. Picture और ड्राइंग्स जो हमारे वीडियो डिस्प्ले यूनिट में हमें दिखाई दे रही होती है, वो अगर यूज़र्स को अलाउ करते हैं प्रोग्राम्स के ऑप्शंस को सिलेक्ट करने में, तो हम उसे क्या बोलते हैं। कितना आसान क्वेश्चन है, अगर हमें क्वेश्चन समझ आ गया तो आंसर तो जो है इसका सीधा ही हमें आ जाएगा। तो बी इसका सही आंसर है, आइकन्स रहते हैं जो हमें जो है प्रोग्राम के ऑप्शंस को सिलेक्ट करने में जो है अलाउ करते हैं वीडियो डिस्प्ले यूनिट में। आगे देखते हैं, DOS floppy disk does not have. DOS floppy disk में जो है इनमें से क्या नहीं रहता, वर्चुअल मेमोरी जो है डॉस फ्लॉपी डिस्क में नहीं रहती है। आगे देखते हैं, how is power supply to a low power USB device. Low power USB device में हम पावर को कैसे सप्लाई करते हैं, जैसे कि लो पावर यूएसबी डिवाइसेस कौन से रहते हैं, हमारे ट्रिमर्स रहते हैं, और आजकल जो, जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो है स्पीकर जो रहते हैं बैटरी वाले, उन्हें हम लो पावर जो है डिवाइसेस बोलते हैं, और उसे हम किससे चार्ज करते हैं, थ्रू द यूएसबी केबल से हम उसे चार्ज करते हैं। तो डी इसका सही आंसर है। All the information collected during database development is stored in a, ठीक है, तो जो डेटाबेस डेवलपमेंट के दौरान जितने भी हमने इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया हुआ होगा उसे हम कहाँ स्टोर करते हैं ये हम लोगों ने बताना है। तो उसे हम स्टोर करते हैं डेटा वेयर हाउस में हम उसे स्टोर करते हैं। अब इसका एक कॉमन एग्जांपल लेके समझते हैं, ये तो प्रोग्रामिंग के लिए है ना, अब हम इसका कॉमन एग्जांपल लेके समझते हैं कि जब हम पहले सिम कार्ड खरीदते थे तो हम सेलर को जो है अपना आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी देते थे उसको, और वो हमें सिम कार्ड एक्टिवेट करके देता था। फिर बाद में हम लोगों को पता चला कि हमारे सिम कार्ड, हमारी इन्फॉर्मेशन जो है यूपी बिहार में एक एक रुपये में कंपनियों को बेची जा रही है और वो हमारा डेटा जो है कंपनियां कलेक्ट कर रही है। सरकार ने इस जो है इस ड्रॉबैक्स को ओवरकम करने के लिए जो है वेयर हाउस बनाने शुरू कर दिए। अब जब हम कभी सिम कार्ड को लेने जाते हैं तो हम वहाँ पे जो है अपना थंब लगाते हैं, बायोमेट्रिकल इन्फॉर्मेशन देते हैं, और वहाँ पे जो है ऑटोमेटिकली हमारी जितनी इन्फॉर्मेशन रहती है वेयर हाउसेस में वहाँ पे ऑटोमेटिकली डिडक्ट कर दिया जाता है। तो जो हमारी इन्फॉर्मेशन जो वहाँ पे ऑटोमेटिकली डिडक्ट कर दी गई है वो कहाँ से डिडक्ट कर दी गई है, वेयर हाउसेस से डिडक्ट कर दी गई है। वहाँ पे जो है हमारा डेटा जो है ऑलरेडी स्टोर्ड रहता है। तो बी इसका सही आंसर है। उम्मीद है कि अब आप लोगों को ये समझ आ गया होगा थोड़ा बहुत। तो the dash data mining techniques derives rule from real world case example. यहाँ पे डाटा माइनिंग टेक्निक्स कौन सी रहने वाली है जो रूल्स को जो है रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल से ड्राइव्स करती है, तो ये हम लोगों ने यहाँ पे बताना है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अगर हमने इस क्वेश्चन को समझ लिया तो 99% हमने जो है इंटरनेट को आज की दुनिया में समझ लिया। यहाँ पे इसका आंसर जो है सी, इसका आंसर है न्यूरल नेट्स, इसे हम बोलते हैं। न्यूरल नेट्स जो है डिफरेंट टाइप की जो है एल्गोरिदम्स रहती है, कई बार हम इसे न्यूरल नेटवर्क्स भी बोलते हैं। ये एल्गोरिदम्स जो है ह्यूमन ब्रेन की तरह वर्क करती है, इतनी ज़बरदस्त एल्गोरिदम रहती है ये।
अब जैसे आप लोग देखते होंगे कई बार कि आप अमेज़न पे घड़ी सर्च कर रहे हैं, मोबाइल फ़ोन सर्च कर रहे हैं, सैंडल सर्च कर रहे हैं, यूट्यूब पे आप क्या सर्च कर रहे हैं, गूगल पे आप क्या सर्च कर रहे हैं, न्यूरल नेटवर्क एल्गोरिदम जो है वो सारा रिकॉर्ड जो है सेव करके रखते हैं हम लोगों का। और जब भी हम इंटरनेट पे जाते हैं, किसी भी वेबसाइट पे जाते हैं, तो उसकी हमें जो है ऐड दिखाई देती है, उसी तरह की हमें चीज़ें वहाँ पे शो कर दी जाती है जिस तरह की हम जो है सर्च कर रहे होते हैं। आप लोग देखते ही होंगे कि यूट्यूब से आपने कोई क्या मूवी देख ली या फिर कोई सॉन्ग देख लिया या कोई भी चीज़ आपने सेलेक्ट कर ली, देख ली वहाँ पे, तो उसी तरह की चीज़ें जो है आपको शो कर दी जाएगी। तो वो कौन करता है? न्यूरल नेट्स वो करता है। इसके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनी है नेटफ्लिक्स पे, सोशल डायलेमा, उसे उस नेट ने क्या बोलते हैं, डॉक्यूमेंट्री का नाम है, आप उसे भी देख सकते हैं इंटरनेट को और अच्छे से समझने के लिए कि इंटरनेट की एल्गोरिदम्स ह्यूमन ब्रेन की तरह कैसे वर्क करती है और ह्यूमन ब्रेन को कैसे इम्पैक्ट करती है। आगे देखते हैं, उम्मीद है आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ आ ही गया होगा। A polymorphic virus is, polymorphic virus क्या है इनमें से ये हम लोगों को बताना है। इसका सही आंसर ए है, modifies its program code each time it attach itself to the another program और फाइल। ठीक है, तो पॉलीफॉर्मिक वायरस जो है प्रोग्राम कोड को हर हर बार मॉडिफाइड करता है जब वो अपने आप को किसी दूसरे प्रोग्राम से या किसी दूसरे फाइल में अटैच करता है। तो ये पॉलीफॉर्मिक वायरस की स्टेटमेंट रहने वाली है। आगे देखते हैं, Which is not a good web security strategy, इनमें से जो है गुड वेब सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी जो है कौन नहीं है, तो हमने ये बताना है कौन सी स्टेटमेंट नहीं है। Restricted access to the web server, keep a minimum number of port open. ठीक है, तो ये तो सही है, ये तो गुड वेब सिक्योरिटी की स्ट्रेटेजी में स्टेटमेंट आती है। Limit the user who can load software, edit और ऐड, ये भी नहीं है इसका answer. Add demo program so user can test system without accessing accessing production data. ठीक है, तो हम डेमो प्रोग्राम को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं ताकि यूज़र जो है सिस्टम को एक्सेस कर सके विदाउट एक्सेसिंग प्रोडक्शन डेटा। तो ये भी तो गुड वेब सिक्योरिटी की स्ट्रेटेजी में आता है, तो इसका डी सही आंसर है, remove unnecessary compiler and interpreter, ये जो है गुड वेब सिक्योरिटी की स्ट्रेटेजी में जो है नहीं आता है, तो डी इसका जो है सही आंसर है। If you wanted to locate the hardware address of a local device, अगर हमने जो है अपने लोकल डिवाइस का हार्डवेयर एड्रेस को लोकेट करना है, विच प्रोटोकॉल वी यूज़, तो हम इनमें से किस प्रोटोकॉल का यूज़ करेंगे ये हम लोगों ने बताना है। तो हम करेंगे ए आर पी प्रोटोकॉल का यूज़ करेंगे, और ये कौन सा प्रोटोकॉल है, एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल हम इसे बोलते हैं, तो ए इसका सही आंसर है। आगे देखते हैं, Which of the following object is passed to a Java bean, इनमें से कौन से ऑब्जेक्ट को जो है जावा बीन को पास कर दिया जाएगा when one of its property is set by a JSP action, जबकि इनमें से जो है उसकी कोई एक प्रॉपर्टी को जो है जेएसपी एक्शन द्वारा सेट की जाए की कर दी जाएगी। तो इसका सही आंसर क्या है, सी इसका सही आंसर है, सर्वलेट रिस्पॉन्स इसका आंसर है।
Which kind of lock include a keypad, इनमें से वो कौन सा लॉक है जो कीपैड को इंक्लूड करता है। That can be use to control access in to area, और जो एरिया के एक्सेस को भी कंट्रोल करता है, तो इनमें से वो कौन सा लॉक रहने वाला है। तो इसका सही आंसर क्या है? साइफर इसका सही आंसर है। आगे देखते हैं, What is the standard code the computer industry created to represent characters. ठीक है, तो इनमें से वो कौन सा स्टैंडर्ड कोड्स है जो COMPUTER इंडस्ट्री जो है क्रिएट करती है कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो इसका सही आंसर सी है, A S C I I American standard code for information interchange जो है इसकी फुल फॉर्म रहती है। और यहाँ पे जो डिफरेंट टाइप के कंप्यूटर्स एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं वो इन कोड्स को जो है फॉलो करते हैं, सेम कोड्स को फॉलो करते हैं, ताकि जो है डिफरेंट टाइप ऑफ कंप्यूटर्स के बीच में जो है कम्युनिकेशन किया जा सके। ऑफलाइन डिवाइसेस इस ऑफलाइन डिवाइसेस कौन से रहते हैं? A device which is not connected to CPU, वो ऑफलाइन डिवाइसेस रहते हैं। अब आप ये ना लिख देना कि a devices which is not connected to the internet, ये इसका सही आंसर है, ध्यान रखना है आप लोगों ने ये। With respect to network interface card, ठीक है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड के रिस्पेक्ट में the term ten by hundred refers to, जो हमारे टर्म है टेन बाई हंड्रेड वो क्या रेफर करती है? ये रेफर करती है मेगाबिट्स पर सेकेंड को। सी इसका सही आंसर है। A hard disk is divided into track which are further sub divided into, ठीक है, एक हार्ड डिस्क है जो डिवाइडेड कर जा की कर दी जाती है ट्रैक में, और उसे आगे हम किस किस में सब डिवाइड कर देते हैं, सेक्टर में सब डिवाइड कर देते हैं। ये हमने पहले भी देखा है। आगे देखते हैं, a laser jet printer speed are measure in page per minute. ठीक है, लेजर जेट प्रिंटर की स्पीड जो है हम पेज पर मिनट में मेजर करते हैं। What do we use to measure dot matrix printer. ठीक है, तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की स्पीड जो है हम किस में मेजर करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको आप कर लेना अच्छे से। करेक्टर पर सेकंड में जो है हम डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की स्पीड को जो है मेजर करते हैं। आगे देखते हैं, पैरिटी इस पैरिटी क्या है? An extra bit stored with data in RAM that is used to check for error when the data is read back. ठीक है, पैरिटी बिट जो है एक एक्स्ट्रा बिट जो है रैम में स्टोर कर दी जाती है और वो, वो वहाँ पे जो है डाटा के एरर को चेक कर, करती है जब वो जो है रीड बैक हो रहा था, रीड बैक प्रोसेस वहाँ पे हो रहा होता है। और हम पैरिटी बिट को जो है एरर चेक बिट भी बोलते हैं। अब आगे देखते हैं, What is the difference between AT and ATX power supplies. AT और ATX power supplies के बीच में क्या डिफरेंस है ये हम लोगों को बताना है। AT है एडवांस टेक्नोलॉजी पावर सप्लाई और advance technology extended power supply में जो है क्या डिफरेंस है ये हम लोगों को बताना है। AT supplies use P8 and P9 nine power connector. ठीक है, तो जो AT supplies है वो P8 और P9 power connectors का यूज़ करते हैं, while ATX use a single P1 connector, और वह जो advance technology extended power supply है वो सिंगल P1 connectors का यूज़ करते हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे एग्जांपल में भी देख पा रहे होंगे। ये हमारे P8 और P9 power connectors है और ये हमारे P1 जो है single P1 power connectors है। तो आप लोगों को ये क्वेश्चन भी याद कर लेना है।
What type of connector is use to plug a telephone line into a modem, ठीक है, तो हम कौन से कनेक्टर्स का यूज़ करते हैं टेलीफोन लाइन से मॉडम में कनेक्ट करने के लिए, तो वो जो हम कनेक्टर का यूज़ करते हैं उसे क्या क्या बोलते हैं, आर जे इलेवन कनेक्टर हम यूज़ करते हैं। Which one of the following is not the function of operating system, इनमें से कौन सा जो है ऑपरेटिंग सिस्टम का फंक्शन नहीं है, तो नेटवर्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम का फंक्शन नहीं है, ये हमने याद रखना है। ये तो बहुत आसान है। ये हमारे आज के तीस क्वेश्चंस थे। अगर आप में से किसी स्टूडेंट्स को किसी क्वेश्चंस में प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। अब जो है हम प्रीवियस लेक्चर्स की एक्सरसाइज को देख लेते हैं। A hackers that changes और forges information in an electronics resource is against in, ठीक है, तो कोई हैकर है जो हमारी इंफॉर्मेशन को जो है इलेक्ट्रॉनिक्स रिसोर्स का यूज़ करके जो है नकली तौर पे क्रिएट कर देता है, तो वो किस तरह के क्राइम में अगेंस्ट है, तो इसका आंसर है डाटा डिडलिंग की क्राइम में जो है वो कैटेगरी में आता है, तो डी इसका सही आंसर है। अगर आप में से किसी स्टूडेंट्स ने इसका आंसर दिया है तो बहुत अच्छा है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपकी जो है कंप्यूटर में पकड़ अच्छी है। दूसरा जो यहाँ पे क्वेश्चन था, the power level drop below 120 volt, अगर हमारे कंप्यूटर की पावर लेवल जो है 120 वोल्ट से बिलो कर जाता है तो तो हम उसे क्या बोलते हैं, उसे हम स्पाइक बोलते हैं, बी उसका सही आंसर है। और ये हमारी एक्सरसाइज सिक्स है, आज की एक्सरसाइज है, और आप लोगों ने इन क्वेश्चंस के आंसर देने की भी कोशिश करनी है, चाहे फिर गलत ही क्यों ना हो, पता तो चलेगा ना कि हम लोगों को कहाँ पे हम लोगों ने गलती की है। आज के इस वीडियो लेक्चर को यहीं पे बाइंड अप करते हैं। अगर आप मेरा वर्क पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और आप, आप मेरे साथ अपडेटेड रहने के लिए आप बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। Thanks, thanks for watching.